Hello friends, myself drsuniltanvar, consultant E N T and rhinoplasty surgeon. दोस्तों बात करते हैं management of the tinnitus. Yes, ringing sound in the ear, क्या मैनेजमेंट है? यस, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दी गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड Youtube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलता रहे। दोस्तों tinnitus, सबसे पहले तो हमें ये जानना है कि व्हाट इज़ द tinnitus. दोस्तों बहुत बार आपने गौर किया है कि हमारा जो ईयर है उसमें अंदर रिंगिंग साउंड्स लाइक, लाइक सही सही इस टाइप में आवाज़, लाइक बजिंग साउंड्स, जैसे हमारे को कान का बजना बोलते हैं, और जो रिंगिंग साउंड्स कंटिन्यू हमारे को ईयर में आती है, that we call the tinnitus. कान का बजना है, कान में सीटी जैसी आवाज़ आना है, that we call the tinnitus. बात करते हैं और जानते हैं कि क्या ये जो बजिंग साउंड्स हैं, tinnitus है, उसका क्या कारण है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो जो इस tinnitus की प्रॉब्लम का जो कॉमनेस्ट अगर रीज़न हम देखते हैं तो बहुत बार ईयर के अंदर जो हमारे पर्दे के बाहर की तरफ ear wax, most common reason ear wax. And इसके अलावा अगर हम और आगे जाते हैं तो बहुत बार जो हमारा पर्दे के आगे अंदर वाला जो आंतरिक ईयर है और जो मिडिल ईयर है उसकी प्रॉब्लम के कारण भी हमें tinnitus होता है। वो क्या हो सकता है, बहुत बार क्या होता है कि जो हमारे कान के पर्दे के अंदर जो बहुत छोटी बोन है जो हमारे साउंड को जो है वो हमारे नर्व को ट्रेवल करती है, उसका फिक्सेशन हो जाता है, उसके कारण भी हमें ये tinnitus की साउंड स्टार्ट हो जाती है। आ, अगर और बात करते हैं तो दोस्तों बहुत बार क्या है, जो हमारी नर्व, जो कान की नाड़ी बोलते हैं जिसको, वो नर्व जो आवाज़ को ब्रेन तक लेके जाती है, उस नर्व के अंदर मिलियंस फाइबर होते हैं, तो वो जो फाइबर वीक हो जाते हैं उसके कारण भी tinnitus यूजुअली हमारे को आने लगती है। अ, बहुत बार एज रिलेटेड भी होता है कि जैसे उम्र का, जैसे करीब 55-60 साल के बाद भी जो है वो हमारे को जो है वो tinnitus स्टार्ट हो जाती है उस नर्व के वीक के हो जाने के कारण। बहुत बार दोस्तों हम सडन जो है कोई लाउड साउंड का एक्सपोजर होता है, बहुत हाई ग्रेड फीवर होता है, या कोई दवा के रिएक्शन के कारण भी उस नर्व का जो है वो वीकनेस होने के कारण भी tinnitus होता है। सो इट्स ए मल्टीफैक्टोरियल, बहुत सारे कारण होते हैं। तो जब ये tinnitus आपको कंटिन्यू रहती है, जैसे मान लो आपको लग रहा है कि पिछले एक महीने से है, दो महीने से है, छः महीने से है, सो हम जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो उसमें एक फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है। सबसे पहले ये देखा जाता है कि कहीं कान के अंदर कोई वैक्स तो नहीं है, आपके कान का जो है पर्दा है उसमें कोई ईयर ड्रम में कोई होल तो नहीं है, कोई कंजेशन तो नहीं है, कोई और कोई वाइट दाग या सफ़ेद दाग तो नहीं है।
और उसके बाद में उसका एक डायग्नोसिस बनाया जाता है। साथ के अंदर एक पीटीए करके ऑडियोमेट्री टेस्ट और होता है, जिससे हमें ये पता लगता है कि हमारे कान की नर्व की क्या स्थिति है। एंड मोटे मोटे रूप से इस ऑटो एंडोस्कोपी और जो हमारा ये ऑडियोमेट्री है उससे हमें उसका डायग्नोसिस बन जाता है कि आइडियल ये जो प्रॉब्लम है जिसके कारण हमारी tinnitus है उसमें हमें सर्जिकली क्योर करना पड़ेगा या इसको मेडिसिन से ही ठीक करना पड़ेगा। बहुत बार क्या है कि कान के अंदर वैक्स है तो अगर अगर हमने वैक्स क्लीन कर दिया तो हमारी tinnitus ठीक हो जाती है। आ, बहुत बार कान के पर्दे में अगर छेद है तो उसको टिम्पेनोप्लास्टी दूरबीन से सर्जरी होती है, उस होल को बंद कर दिया जाता है, तो भी कई बार ये क्या है कि उसमें जो है वो ठीक हो जाता है। बहुत बार क्या होता है कि कान की अगर हमारी हड्डी चिपकी हुई है तो उसको स्टेपिडेक्टोमी करके उसको भी एक सर्जरी के माध्यम से ठीक किया जाता है। सो ये ऐसे जो प्रॉब्लम्स हैं वो सर्जिकल माध्यम से ठीक किया जाता है। बहुत बार क्या है कि कान के अंदर एक मीनियर्स डिजीज होती है, उसके कारण भी ये आवाज़ आती है, जिसको हम पल्सेटाइल tinnitus बोलते हैं कि वो और हियरिंग लॉस होता है। आ, तो उसको भी क्या है कि कई बार क्या है सर्जरी के माध्यम से ठीक किया जाता है। बहुत बार दोस्तों सर्जिकल कोई रोल नहीं होता, फिर उसमें जो है कान के अंदर जब पूरा हमारा एक डायग्नोसिस बन जाता है तो एक मिनिमम मेडिकेशन दी जाती है जिससे कान के अंदर ब्लड फ्लो बढ़ाने के लिए और उस आवाज़ को रोकने के लिए। आ, वो मेडिसिन्स आपको थोड़ा सा लंबा लेना होता है। आजकल रिसेंट दोस्तों इसमें एक टाइनेक्स इंजेक्शन्स भी आता है जो एक ड्रिप में डाल के लगता है और जहाँ पे आपकी साउंड आना रुक जाती है वहीं पे उसको बंद कर दिया जाता है। बहुत बार कोई पेशेंट एक इंजेक्शन में रेस्पॉन्ड करता है, कई बार दो या तीन में, कई बार नहीं भी करता। सो ये मोस्ट एडवांस उसका एक Treatment है। इसके अलावा भी दोस्तों बहुत सारे कुछ ऐसे डिवाइस भी आती हैं जो बाहर ईयर में लगाई जाती हैं जो उस साउंड को मास्क करने के लिए, बट प्रैक्टिकली वो बहुत बार क्या है पेशेंट को सूटेबल नहीं करता। सो, इसमें क्या है दोस्तों, सबसे मेन इसका एक tinnitus वर्कअप है। उस वर्कअप में ऑटो एंडोस्कोपी होती है, ऑडियोमेट्री होती है, बहुत बार क्या है कि सीटी स्कैन की भी ज़रूरत होती है कि अगर इस tinnitus के साथ के अंदर आपको कोई और सिम्टम्स भी हैं, जैसे वर्टाइगो है, चक्कर आना है, चलते हो तो जो है आपको तंगे मारना है, इस टाइम भी कई और प्रॉब्लम होती हैं, तो ये सारा हम इन्वेस्टिगेशंस करके उसका जस्ट डायग्नोसिस बनाया जाता है एंड उसका फिर Treatment किया जाता है। सो मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इसमें क्या है, जैसे सारा कुछ आपको देखने के बाद आपने देख लिया कि ये सर्जिकल नहीं है, डॉक्टर ने बता दिया इसके सर्जरी का कोई रोल नहीं है, Treatment मेरे को लेना है, तो वो Treatment फॉलो है। एंड दोस्तों try to avoid that things, उसके पीछे पड़ने से बहुत ज़्यादा आपको कुछ हासिल नहीं होगा। आपको आवाज़ आ रही है ठीक है, उसको ध्यान हटा दो, क्योंकि उससे हमारा कोई बिगड़ने वाला नहीं है।
आपका सारा कुछ देखने के बाद ये टेंडेंसी भी इम्पोर्टेंट है। सो देखा आपने कितना महत्वपूर्ण है tinnitus का कारण जानना और उसका मैनेजमेंट करना। So I think this information is very useful for you, so you can share to your friends and family and other colleagues. And आपका tinnitus से रिलेटेड कोई क्वेरी है, definitely you can put my comment box, I will reply. Thank you.